गोन्या जिले में कोरुना संक्रमित मरीजों के संख्या में आज तीसरे दिन फिर्म आमुले गिरावट दर्ज की गए गुरुवार तीन दिसंबर को 105 पॉजिटिव मरीज कोरुना से जंग जीत कर अपने घरों को लोड़ गए जबकि 47 नए संक्रमित पाए गए है गुरुवार को एक गोंदिया निवासी 62 वर्षी मरीज की निजी एस्पिताल में उपचार के दौरान मृत्ती हो गई गुरुवार को जो 47 कोरुना संक्रमित पाए गए है उनमें गोंदिया तैसिल के 23 तिरोडा के 2 आमगाव के 11 देवरी के 2 सड़क अरजुनी के 6 एवम अरजुनी मूरगाव तैसिल के 3 मरीजों का समाविश है जिले में अब तक कुल मिलाकर 12,595 मरीज कोरुना संक्रमित पाए गए है जबकि इनमें से अब तक 11,597 मरीज स्वस्त होकर अपने घरों को लोट चुके है फिलहाल जिले में कोरुना सक्रिय मरीजों के संख्या 836 है जिन में गोन्य तैसिल के 434, तिरोड़ा के 46, गुरे गाव के 50, आमगाव के 94, साले कसा के 48, देवरी के 3, सड़क अरजुनी के 20, एवम अरजुनी मूरगाव तैसिल के 141 मरीजों का समाविश है 836 कोरुना सक्रिय मरीजों में से 564 मरीज अपने अपने घरों में ही आइसोलेशन में हैं तेश मरीजों का उपचार अलग अलग अस्पितालों में चल रहा है जिले में कुरुना से स्वस्त होने वाले मरीजों का प्रतिशत 91.13 एवम नत्युदर 1.19 प्रतिशत बताया जाता है जिले में अब तक कुरुना से कुल 162 मरीजों की मौत दर्श की गई है BS Crime India News के साथ जुड़े रहने के लिए यूटूब, वेबसाइट, ट्वीटर, फेस्बुक, इंस्टाग्राम पर वीडियो देख, लाइक, कमेंट और शेयर करे साथी यूटूब चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना ना भूले और गूगल प्ले स्टोर से BS Crime India News डाट कॉम की एप्लिकेशन को डाउनलोड कर रोजाना तरजा खबरों के लिए हमारे साथ बने रहे